Everyone welcome to my channel. और देखिए क्वेश्चन हमारा स्टूडेंट हर्ष ने पूछा है। क्वेश्चन यहाँ पे है, आपको देख रहे हैं यहाँ पे क्वेश्चन है, ये आपको सिंपल इंटरेस्ट से रिलेटेड क्वेश्चन है। इसमें कहता है कि what sum of money will amount to rupees two thousand eight hundred and thirty two at nine and half percent per annum in five years. आपको क्या कहता है कि कितना रुपया जो है, मतलब कितना प्रिंसिपल जो होगा जो पाँच साल में nine and half percent, nine whole one by two percent के पर ईयर के हिसाब से इतना two thousand eight hundred thirty two rupees बन जाएगा। आपको प्रिंसिपल निकालना है इसमें से। तो इसके लिए क्या है, यदि पहला हम लोग दो नियम से बनाएंगे, एक हम लोग हंड्रेड लेके बनाएंगे और दूसरा जो है हम लोग ले सकते हैं, दूसरा यदि बात करें तो हम लोग एक्स लेके भी बना सकते हैं। यदि आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है तो एक्स लेके बनाएंगे तो जल्दी बनता है, नहीं तो आप हंड्रेड लेके भी बना सकते हैं। तो दोनों लेके बनाते हैं और चलिए देखते हैं तो क्या होगा इसमें, कैसे करेंगे हम लोग। देखिए इसके लिए क्या करेंगे, तो फर्स्ट मेथड इधर है हमारा, ठीक है, और एक सेकेंड हम लोग फिर नीचे भी लेंगे। तो यहाँ पर क्या है, let the sum is rupees x, हमने मान लिया रुपीज़ एक्स है सम। टाइम कितना है, फाइव ईयर्स दिया हुआ है, रेट है nine whole one by two percent, that is nineteen by two percent per annum. Simple interest P into R into T, P हो गया एक्स, आर हो गया nineteen by two into time हो गया T that is five and by hundred होता है P into R into T by hundred. इसको यदि करेंगे तो आपको ये कितना, ये ये मल्टीप्लाई हो गया ninety five by two hundred. इसको आप छोटा कर सकते थे, नहीं भी करेंगे तो कोई बात नहीं है, मल्टीप्लाई करने में आसान होगा, इसलिए बहुत ज़्यादा इसको हम लोग छेड़छाड़ नहीं करेंगे। That is rupees ninety five x by two hundred. Therefore amount क्या होगा, principal plus simple interest. Principal आपका एक्स था तो x plus ninety five x by two hundred. इसको यदि आगे करेंगे तो क्या होगा, ये इसको एलसीएम लेंगे two hundred, that is two hundred x plus ninety five x, that is हो जाएगा two hundred ninety five x by two hundred. अब क्या है कि यदि हमारा एक्स होता तो हमारे अनुसार इतना उसका अमाउंट होता, लेकिन क्वेश्चन का कहना है कि अमाउंट इतना था, इसलिए क्या करेंगे, दोनों को हम इक्वेट करेंगे, दोनों को बराबर करेंगे। इसलिए हमने लिखा है अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, यहाँ पे क्या होगा, हमारा जो एक्स लेने पर जो अमाउंट हुआ और क्वेश्चन का जो अमाउंट है दोनों को हम इक्वेट करेंगे, इक्वल करेंगे, तब क्या होगा, two ninety five x by two hundred equal to two thousand eight hundred thirty two. Therefore x equal to क्या होगा, एक्स देखिए एक्स इधर नीचे में वन है इसके साथ है, यानी एक्स इक्वल टू हो गया इतना two eight three two, two eight three two into ये हो गया टू हंड्रेड डिवाइडेड बाई ये जो एक्स के साथ है टू नाइन्टी फाइव, इसको जब सॉल्व करेंगे ये आपको आएगा rupees one thousand nine hundred and twenty.
ये इसका होगा। यदि हम लोग हंड्रेड लेके चलें तो देखते हैं कैसा होगा, उसको भी देखते हैं हम लोग। यदि सेकेंड मेथड की बात करें तो हम लोग क्या करेंगे, let the sum is rupees hundred, हमने मान लिया हंड्रेड रुपीज़ वो सम था। Rate nine whole one by two percent per annum, that is nineteen by two percent per annum. Time हो गया five years. Simple interest P into P मतलब आपका हंड्रेड लिए हैं तो hundred into R nineteen by two into T five by hundred, इसको काट दिए इसके, ये हो गया ninety five by two that is forty seven point five zero. अब ये सिंपल इंटरेस्ट आपका रुपीज़ कितना आएगा, forty seven point five zero. Therefore amount क्या हो जाएगा आपका, प्रिंसिपल हंड्रेड लिए थे तो hundred plus simple interest that is rupees one hundred forty seven point five zero, ये अमाउंट। यानी हमारा यदि हंड्रेड रुपीज़ होता तो ये होता। तो इसी को हमने इधर यूनिटरी मेथड से हम लोग इसको आगे प्रोसीड किए हैं। इसमें क्या है, when amount is rupees one forty seven point five zero, जब इतना अमाउंट था तो प्रिंसिपल कितना था, the sum was sum is rupees hundred, was भी लिख सकते हैं हम लोग, इतना था। Therefore when the amount is rupee one हो जाएगा तब क्या होगा, that is hundred by one forty seven point five zero, जैसे यूनिटरी मेथड है। देयरफॉर when वो क्वेश्चन कहता है कि जब 2832 रहेगा तब क्या होगा, when the amount was 2832 then the sum was क्या हो जाएगा, 100 बाई 147.50 इंटू ये जो है 2832। इसको जब सॉल्व करेंगे देखिए ये 100 बाई इसको डेसिमल को जब हमने हटा दिया इसके बदले 100 ऊपर चला गया, 2832 यहाँ पर इसको यदि सॉल्व करेंगे ये आ जाएगा आपका 1920। इस केस में भी आपका उतना ही आंसर होगा। तो जो अच्छा लगे आप बना लेंगे। Thank you so much.